Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet सेवन के questions को, और इसके पहले के जो worksheet है उसका वीडियो लिंक हमने दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। या तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों से क्या कहता है, देखिए, आ, कहता है compare using greater than, less than और इक्वल टू। ये जो सिंबल्स हैं इसका यूज़ करके हमको यहाँ पे कंपेयर करना है। The first one is done for you, और फर्स्ट हम लोगों के लिए किया हुआ है। तो ये जो सिंबल है इसका नेम हम लोग यहाँ पे नोट कर लें। आ, ये जो फर्स्ट सिंबल है इसको हम लोग क्या कहते हैं, ये जो सिंबल आप देख रहे हैं इसका नाम है ग्रेटर देन। ओके, और जस्ट इसके बगल में जो दूसरा सिंबल है ये हमारा क्या है, ये हमारा है लेस देन। ओके, ये हमारा क्या हुआ, लेस देन। और एक और सिंबल है इसको हम लोग कहते हैं इक्वल टू, ये हमारा क्या है, इक्वल टू। ठीक है, तो ये तीनों सिंबल्स हम लोग लर्न कर लिए। चलिए अब हम यहाँ पे questions को सॉल्व करेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, ये तो किया हुआ है। सेकंड नंबर क्वेश्चन हमको करना है बी नंबर पे। तो बी नंबर पे जो क्वेश्चन उसको नोट कर ले हम लोग। तो आप यहाँ देखिए बी नंबर पे क्या है हमारे पास, नाइन नाइन नाइन। ओके, और जो दूसरा नंबर है वो हमारे पास है nine zero nine nine. Clear. अब यहाँ पे हमको ना कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा नंबर छोटा है हमको बताना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए कितने डिजिट्स हैं। ओके, आप डिजिट्स को काउंट कीजिए। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ना केवल थ्री डिजिट्स हैं। कितने डिजिट्स हैं, थ्री डिजिट्स हैं। और यहाँ पर कितने डिजिट्स हैं, यहाँ पर फोर डिजिट्स हैं। ओके, तो जिसमें ज़्यादा डिजिट होगा वो नंबर बड़ा होता है। तो राइट साइड का नंबर हमारा बड़ा हो गया। तो ठीक है, हम यहाँ पे क्या साइन यूज करेंगे, लेस देन का यूज करेंगे। ओके, ये जो हमारा पहला नंबर है ये छोटा है और ये नंबर हमारा बड़ा है, इसलिए हमने क्या यूज़ किया यहाँ पे, लेस देन का सिंबल यूज किया है। ओके, क्लियर हो गया। अब चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं सी नंबर। तो सी नंबर पे जो नंबर है उसको नोट कर ले। तो देखिए यहाँ पे कौन सा बड़ा होगा, तो कितने डिजिट्स हैं, यहाँ पर भी आपके फोर डिजिट्स हैं, और यहाँ पर कितने डिजिट्स हैं, यहाँ पर भी आपके फोर डिजिट्स हैं। तो दोनों में सेम डिजिट्स है, इसलिए डिजिट के बेसिस पे हम बता नहीं सकते कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तो आइए हम एक एक डिजिट को कंपेयर करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पे फर्स्ट डिजिट को देखेंगे तो दोनों में सेम है। ये हमारा कौन सा डिजिट है, ये हमारा है थाउजेंड प्लेस का डिजिट है, तो दोनों में सेम आ गया। तो अभी दोनों इक्वल है। अभी देखिए दूसरा डिजिट कंपेयर कीजिए, तो दूसरा डिजिट क्या है आपका, थ्री है, फिर सेम आ गया। अभी आइए थर्ड आने की टेंस प्लेस के डिजिट को देखिए, तो यहाँ भी क्या है ना, जीरो है, तो ये भी सेम हो गया। अब देखिए वंस प्लेस का डिजिट क्या है, तो वंस प्लेस पे यहाँ पे सेवन है और यहाँ पर क्या है ना, फाइव है। तो बड़ा किधर है, बड़ा आपका सेवन है। इसका मतलब ये हो गया कि फर्स्ट नंबर अपना बड़ा हो गया। तो हम यहाँ पे क्या पुट करेंगे, हम लोग ग्रेटर देन का सिंबल पुट कर लेते हैं। ओके, तो ये नंबर हमारा क्या हो गया, ग्रेटर देन, हमारा ये नंबर हमारा बड़ा हो गया, ठीक है, ये नंबर हमारा छोटा हो गया। तो हमने क्या किया यहाँ पे ग्रेटर देन का सिंबल पुट कर लिया। चलिए नेक्स्ट हम लोग डी नंबर सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम फिर से कंपेयर करेंगे तो हमारा थाउजेंड प्लेस पे क्या है यहाँ पर सिक्स है और यहाँ पर क्या है सिक्स है, ओके, तो सेम हो गया। अब आइए हम बात करते हैं हंड्रेड प्लेस पे। हंड्रेड प्लेस पे क्या है यहाँ पर टू है और यहाँ पर क्या है आपका फाइव है। इट मीन्स फाइव हमारा बड़ा हो गया, तो इसका मतलब ये हो गया कि ये नंबर जो है हमारा बड़ा हो गया, ओके। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे लेस देन का सिंबल यूज कर लेते हैं। तो अब देखिए ई नंबर पे ये हमारा थाउजेंड प्लेस पे क्या है फोर और यहाँ पर क्या है फोर, ओके। तो ये हमारा अभी इक्वल हो जा रहा है। आइए अभी हम देखते हैं नेक्स्ट हमारा हंड्रेड प्लेस पे क्या है यहाँ पे एट और यहाँ पर क्या है एट, फिर से इक्वल हो गया। चलिए देखते हैं टेंस प्लेस पे क्या है यहाँ पर एट है और यहाँ पर टेंस प्लेस पे क्या है फोर है। इट मीन्स बड़ा कौन हो गया, बड़ा हमारा एट हो गया। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे ग्रेटर देन का सिंबल यूज कर लेते हैं। इसी तरह से आइए एफ नंबर पे कर लें। तो आप यहाँ पे देखिए कितने डिजिट्स हैं, यहाँ पर फोर डिजिट्स हैं, यहाँ पर भी फोर डिजिट्स हैं, ओके। तो दोनों इक्वल हो जा रहा है डिजिट्स। अभी देखिए हमारा यहाँ पे थाउजेंड प्लेस पे क्या दिख रहा है सिक्स और यहाँ पर क्या दिख रहा है थ्री, तो बड़ा कौन हो गया, ये हमारा बड़ा हो गया। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ग्रेटर ग्रेटर देन का सिंबल यूज करते हैं। नेक्स्ट हम जी नंबर पे आ जाते हैं। देखिए यहाँ पे कितने डिजिट्स हैं, यहाँ पर भी हमारे फोर डिजिट्स हैं और यहाँ पर भी फोर डिजिट्स हैं। एक एक डिजिट को आप कंपेयर कीजिए तो यहाँ पे थाउजेंड प्लेस पे क्या है वन, थाउजेंड प्लेस पे वन इक्वल हो गया। अभी देखिए दूसरा हमारा ये है हंड्रेड प्लेस, हंड्रेड प्लेस पे क्या है एक जगह इधर हमारा थ्री इधर नाइन है, तो बड़ा कौन हो गया हमारा नाइन हमारा बड़ा हो गया। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे लेस देन का सिंबल यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि ये नंबर हमारा बड़ा हो जा रहा है, ये नंबर हमारा छोटा हो जा रहा है, ठीक है। लास्ट हमारे पास है, अब एक एक करके देखिए यहाँ भी फोर डिजिट्स यहाँ भी फोर डिजिट्स, तो हम क्या करेंगे थाउजेंड प्लेस पे चेक करते हैं। तो यहाँ पे क्या है टू है और यहाँ पर क्या है टू है, इक्वल हो गया। चलिए अब आते हैं हम फिर से हंड्रेड प्लेस पे, क्या यहाँ पे दिख रहा है जीरो और यहाँ पर क्या है जीरो, सेम हो गया। अब आइए टेंस प्लेस पे क्या है यहाँ पे टू और यहाँ पर जीरो, बड़ा कौन है हमारा टू, इसका मतलब इधर वाला नंबर हमारा बड़ा हो गया। तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे ग्रेटर देन का सिंबल यूज कर लेते हैं, ओके। तो अभी हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू, ओके। और यहाँ पे हमको क्या करना है तो इन सर्कल करना है, यानी घेरा लगा देना है। The greatest number in each group, हर एक ग्रुप में जो बड़ा नंबर है उसको हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे घेरा लगा देंगे। तो आइए हम लोग कर लें, ये हमारे पास है और इसमें देखिए सबसे बड़ा नंबर आपको क्या दिखता है फर्स्ट में, तो ये फर्स्ट नंबर पे हम बात कर लें तो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर हमको क्या दिखता है? सबसे बड़ा नंबर हमारा है ये one thousand one hundred and ten. तो इसको हम यहाँ पे क्या करते हैं, घेरा लगा देते हैं। तो ये हमने यहाँ पे इसको सर्कल कर लिया। चलिए अब बताइए बी नंबर पे बड़ा नंबर कौन सा है? ये हमारा है बी नंबर और यहाँ पे बड़ा नंबर कौन सा है? तो आप देखेंगे ये हमारा होगा five thousand one hundred and sixty two, ये हमारा सबसे बड़ा नंबर है। इसी तरह से आप आइए चेक करिए सी नंबर पे सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। तो आप यहाँ देखेंगे सबसे बड़ा नंबर आपको दिखेगा six thousand, okay, six thousand five hundred eighty one, ये हमारा बड़ा नंबर है। अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आता है डी नंबर और यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? तो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर हमको मिल रहा है three thousand one hundred ninety, okay. तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर टू हमारा कंप्लीट हो जाता है। तो अभी हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है और इसमें हमको क्या करना है, कहता है encircle the smallest number in each group, है ना। हर एक ग्रुप में जो सबसे छोटा नंबर है स्मॉलेस्ट, उसको हम क्या करेंगे, घेरा लगा देंगे। तो आइए हम कर लें। ये देखिए हमारे पास फर्स्ट नंबर पे क्या होगा, सबसे छोटा नंबर आप चेक कीजिए। तो फर्स्ट ग्रुप में सबसे छोटा नंबर तो हमको कौन सा देखना है, थाउजेंड प्लेस पे देखना है। तो सबसे छोटा नंबर हमारा आ जाता है one thousand and thirty six, ये सबसे छोटा है। ओके, अब हम बात करते हैं बी नंबर पे। तो बी नंबर पे देखिए सबसे छोटा नंबर क्या आपको दिख रहा है, ये सारे नंबर्स हैं, इसमें से सबसे छोटा नंबर क्या है। तो यहाँ पर हमको मिल जाता है one thousand and thirty three, ये सबसे छोटा है। ओके, इसी तरह से हम सी नंबर पे चेक करते हैं। तो सी नंबर पे देखिए ये सारे नंबर से इसमें सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा। तो यहाँ पर हमको दिख रहा है आ, सिक्स तो सभी में है, आप देखिए ये थाउजेंड प्लेस पे सिक्स हर जगह आपको दिख रहा है। ओके, तो हम क्या करेंगे इस कंडीशन में हम आ, जो हंड्रेड प्लेस का डिजिट है उसको देखते हैं। तो हंड्रेड प्लेस पे सबसे छोटा क्या दिख रहा है, यहाँ पे हमारा है थ्री और यहाँ पर भी है थ्री, तो हंड्रेड प्लेस पे तो मैच कर गया, इसलिए हम क्या करेंगे अब अब जाएंगे टेंस प्लेस पे। तो टेंस प्लेस पे सबसे छोटा कहाँ पर है, टेंस प्लेस पे छोटा है हमारा ये फोर। ओके, यहाँ पे फोर है और यहाँ पर एट है, तो इसका मतलब हमारा हो गया सबसे छोटा number six thousand three hundred and forty eight. Okay, ये हमारा सबसे छोटा नंबर हो गया। चलिए अब हम आते हैं डी नंबर पे चेक करेंगे कि सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा। तो ये हमारा है डी नंबर और यहाँ पे जो नंबर्स हैं आप देखिए इसमें सबसे छोटा क्या है। तो सबसे छोटा आपको दिख रहा है टू हंड्रेड एंड थर्टीन, तो आप टू हंड्रेड एंड थर्टीन को क्या कीजिए, सर्कल कर लीजिए। ओके, तो इस तरह से हमारा ये भी क्वेश्चन नंबर थर्ड भी कंप्लीट हो गया।
तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर और यहाँ पे क्या कहता है rewrite the following in ascending order okay हमको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो असेंडिंग ऑर्डर मतलब क्या होता है ये हम लोग जान लें। असेंडिंग ऑर्डर मतलब हो रहा है स्मॉलर टू बिगर ओके हम लोग क्या करेंगे ना, पहले छोटा नंबर को नोट करेंगे और फिर बड़े नंबर को नोट करते हुए चलेंगे ओके यानी कि स्मॉलर टू बिगर की ओर हमको जाना है, ये हमारा कहलाता है असेंडिंग ऑर्डर। तो आइए हम लोग कर लेते हैं। तो आप देखिए ए नंबर पे सबसे छोटा नंबर कौन सा है, पहले आपको वो नोट करना है। तो सबसे छोटा नंबर आपका है eight hundred and twenty two. तो आप पहले क्या नोट करेंगे, eight hundred and twenty two, इसको आप नोट किए। फिर आप इससे थोड़ा बड़ा नंबर चेक कीजिए, तो इससे थोड़ा बड़ा नंबर आपको दिखेगा, ये देखिए three thousand and two hundred thirty eight. तो आप ये नोट कर लीजिए three thousand three thousand two hundred thirty eight. चलिए अब इससे थोड़ा सा बड़ा देखिए, इससे थोड़ा सा बड़ा होता है three thousand eight hundred and twenty three. तो आप इसको नोट कर लीजिए three thousand eight hundred and twenty three okay. अब देखिए इससे भी बड़ा क्या आपको दिखेगा, ये आपका है eight hundred eight thousand eight hundred twenty three. तो आप ये नोट कर लीजिए eight thousand eight hundred and twenty three. अब सबसे बड़ा नंबर क्या है, सबसे बड़ा नंबर है nine thousand two hundred and thirty two. तो आप सबसे लास्ट में नोट कीजिए nine thousand two hundred and thirty two okay. और ये जो नंबर है ना, इसके बीच में हम लोग यहाँ पे लेस देन का सिंबल यूज कर लेंगे। क्या करेंगे हम लोग, लेस देन का सिंबल डाल देंगे, ठीक है। इसका मतलब ये हो रहा है कि ये जो नंबर है हमारा छोटा है, उससे थोड़ा बड़ा ये है, उससे थोड़ा बड़ा ये है, उससे थोड़ा बड़ा ये है और सबसे बड़ा नंबर ये है, ओके। तो लेस देन का सिंबल हम लोग यूज कर लेंगे, ओके। अब हम लोग यहाँ पे बी नंबर को सॉल्व करते हैं, आइए। तो बी नंबर पे क्या है देखिए, तो यहाँ पे आप चेक कीजिए, तो ये देखिए इसमें कितने डिजिट्स हैं, थ्री डिजिट्स हैं, ओके। और इसमें भी आपका कितना डिजिट्स है, यहाँ भी आपका थ्री डिजिट है, यहाँ भी थ्री डिजिट है, यहाँ भी थ्री डिजिट्स है, ओके। तो इसमें से आप हंड्रेड प्लेस पे चेक कीजिए, तो हंड्रेड प्लेस पे यहाँ पे टू दिख रहा है, यहाँ पे फाइव दिख रहा है, यहाँ पे नाइन दिख रहा है। तो इसका मतलब सबसे छोटा नंबर ये हो गया, ओके। इससे थोड़ा बड़ा ये हो गया और इससे भी बड़ा ये हो गया। तो पहले ये सारे नंबर्स को नोट कीजिए। तो हम सबसे पहले क्या नोट करेंगे, सबसे पहले नोट करेंगे two hundred and ninety five, ये नोट कर लिए। इसके बाद नोट करेंगे क्या, five hundred and twenty nine, और इससे थोड़ा बड़ा क्या है, ये हमारा है nine hundred and fifty five, nine hundred and fifty five.
अब देखिए ये हमारा जो दोनों है इस पे फोर डिजिट्स हैं, इस पे भी फोर डिजिट्स है, लेकिन थाउजेंड डिजिट्स पे छोटा क्या है, ये देखिए थाउजेंड डिजिट छोटा ये है और यहाँ पे ये फाइव है जो कि बड़ा है, तो हमारा ये नंबर छोटा होगा इससे। ओके, तो हम क्या नोट करेंगे यहाँ पे two thousand five hundred and fifty nine और सबसे बड़ा नंबर क्या हो गया five thousand two hundred and ninety five. Okay, five thousand two hundred and ninety five. अब हम लोग यहाँ नंबर के बीच में क्या करेंगे, लेस देन का सिंबल पुट कर देंगे। ओके, लेस देन का सिंबल हम पुट करेंगे, तो इस तरह से हमारा ये आंसर हो जाता है। अब चलिए सी और डी को हम लोग सॉल्व कर लें। तो यहाँ पे सबसे छोटा नंबर क्या होगा सी नंबर पे, ये देखिए 258, ये सबसे छोटा है। तो सबसे पहले हम क्या नोट करेंगे यहाँ पे 258 को नोट कर लिए। इससे थोड़ा बड़ा देखिए, ये देखिए 582, इससे बड़ा है, तो हम यहाँ पे नोट करेंगे 582। चलिए इससे भी बड़ा देखिए, तो ये है फोर डिजिट्स, यहाँ भी फोर डिजिट्स, यहाँ भी फोर डिजिट्स। तो फोर डिजिट्स में आपको क्या देखना है, थाउजेंड प्लेस। थाउजेंड प्लेस पे क्या है यहाँ पे टू है, तो ये छोटा हो गया। तो पहले आप ये नोट कीजिए two thousand four hundred and ninety three. इसके बाद देखिए फिर से यहाँ पे नाइन है थाउजेंड प्लेस पे और यहाँ पे थ्री है, तो थ्री वाला पहले आएगा। तो पहले हम नोट करेंगे three thousand three thousand two hundred and forty nine. और सबसे बड़ा क्या हो गया, सबसे बड़ा हो गया nine thousand four hundred and twenty three. अब हम लोग नंबर के बीच में क्या यूज करेंगे, लेस देन का सिंबल यूज करेंगे। ओके, ये हमारा लेस देन का सिंबल यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, चलिए डी नंबर को सॉल्व करते हैं। तो डी नंबर पे सबसे छोटा नंबर क्या है, तो यहाँ पे देखिए ये थ्री डिजिट है और हर जगह आपको फोर डिजिट दिख रहा है, तो थ्री डिजिट का नंबर छोटा होता है। तो हमारा सबसे पहले क्या आ जाएगा यहाँ पे, सबसे पहले आ जाएगा सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन, तो इसको नोट कर लिए। चलिए इससे थोड़ा सा आपको बड़ा देखना है, तो हर जगह आपको फोर डिजिट्स दिख रहा है ना, तो आप क्या करेंगे, आप देखेंगे थाउजेंड प्लेस पे, तो थाउजेंड प्लेस पे यहाँ पे थ्री है, सबसे छोटा है, तो हमारा क्या आएगा three thousand two hundred seventy nine. और इसके बाद आप देखिए ये हमारा क्या है ना, फोर है थाउजेंड प्लेस पे, तो हमारा आएगा four thousand two hundred and seventy nine. Okay, अब आइए यहाँ पे देखिए आपका थाउजेंड प्लेस पे नाइन है, तो इक्वल हो गया। इस कंडीशन में हम क्या देखेंगे, हंड्रेड प्लेस पे, हंड्रेड प्लेस पे यहाँ पे थ्री दिख रहा है, यहाँ पे टू दिख रहा है, तो ये नंबर हमारा छोटा हो जाएगा। तो पहले इसको नोट करेंगे nine thousand two hundred and thirty two. और सबसे बड़ा नंबर क्या हो गया, nine thousand three hundred twenty seven. Okay, अब हम यहाँ पे नंबर्स के बीच में लेस देन का सिंबल यूज करेंगे, तो हर जगह हम लेस देन का सिंबल यूज कर लिए, ओके। तो ये हमारा क्या हो गया ना, आंसर आ जाता है। चलिए अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है और यहाँ पे क्या करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है हमको। तो डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब क्या हो गया, bigger to smaller. Descending descending order मतलब क्या हो गया हमारा, बिगर नंबर से स्मॉलर नंबर की ओर। पहले हम बिगर नंबर को नोट करेंगे, ओके, और उसके बाद हम स्मॉलर नंबर को नोट करेंगे। तो जस्ट ये ऑपोजिट हो गया। तो आइए हम लोग कर लेते हैं। तो यहाँ जो फर्स्ट नंबर है ए नंबर, इस पे सबसे बड़ा नंबर क्या है, तो देखिए फोर डिजिट्स यहाँ पर हैं, यहाँ पर भी फोर डिजिट्स हैं, यहाँ पर भी फोर डिजिट्स, हर जगह आपका फोर डिजिट दिख रहा है, ओके। तो इसमें से आप क्या करेंगे, थाउजेंड प्लेस पे जो डिजिट है उसको आपको चेक करना है, ओके। थाउजेंड प्लेस पे जो डिजिट बड़ा होगा वो नंबर हमारा बड़ा हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देखिए थाउजेंड प्लेस पे आपको नाइन दिख रहा है इस पे, तो ये नंबर सबसे बड़ा हो गया। तो सबसे पहले हम लोग क्या नोट करेंगे यहाँ पे, nine thousand two hundred and thirty. इससे थोड़ा छोटा, तो आप देखिए ये आपका आएगा थाउजेंड प्लेस पे क्या है ना, सिक्स है, तो हम यहाँ पे नोट करेंगे six thousand two hundred and fifty nine. अब इससे भी छोटा हम देख लें तो ये हमारा आता है थाउजेंड प्लेस पे थ्री है, तो ये हमारा छोटा होगा, that is three thousand five hundred and twenty nine. चलिए और इससे छोटा देखेंगे तो इससे भी छोटा हमारा आता है two thousand five hundred and thirty nine, okay. तो हम नोट करते हैं two thousand five hundred and thirty nine. और आगे आइए, ये सबसे छोटा नंबर हमारा है one thousand and one, okay. अब ये जो नंबर्स है इसके बीच में हम लोग क्या यूज करेंगे ना, ग्रेटर देन का सिंबल यूज करेंगे, ठीक है। ये ग्रेटर देन का सिंबल हम लोग यहाँ पे डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए बी नंबर पे आ, सभी में फोर डिजिट्स हैं, ओके। और थाउजेंड प्लेस पे हर जगह फोर है, थाउजेंड प्लेस पे हर जगह फोर है, तो इसका मतलब यहाँ से नहीं होगा, तो हम टेन हंड्रेड प्लेस पे देखते हैं। तो हंड्रेड प्लेस पे ये टू रहा, ये भी टू है, यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू और यहाँ भी टू, तो हंड्रेड प्लेस पे भी इक्वल हो गया। अब आते हैं हम लोग टेंस प्लेस पे। टेंस प्लेस पे सिक्स यहाँ दिख रहा है, यहाँ पे नाइन दिख रहा है, ओके, यहाँ पे नाइन दिख रहा है, यहाँ पे नाइन और यहाँ पे सिक्स। तो सिक्स वाले को तो अभी छोड़ दीजिए, अभी नाइन वाले को चेक कीजिए। तो ये देखिए ये तीनों नंबर हैं, इसमें से हमारा आ, ये जो है कौन सा प्लेस, टेंस प्लेस पे नाइन दिख रहा है, टेंस प्लेस पे नाइन दिख रहा है, ओके। तो हम इस केस में क्या करेंगे, अभी हम देखेंगे वंस प्लेस पे। तो वंस प्लेस पे हमारा बड़ा नंबर कौन सा है, सेवन है, तो ये नंबर हमारा पहला होगा, यानी सबसे बड़ा नंबर हमारा क्या हो गया, सेवन वाला। इसके बाद ये देखिए सिक्स है और ये टू है, तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये नंबर सबसे बड़ा हो गया, पहले इसको नोट करेंगे। ये नंबर हो गया सेकंड नंबर पे, दूसरा नंबर पे इसको नोट करेंगे और ये हमारा हो गया थर्ड नंबर पे, इसको हम थर्ड नंबर पे नोट करेंगे। तो आइए हम नोट कर लें। सबसे पहले हम नोट करेंगे four thousand two hundred ninety seven, इसके बाद नोट करेंगे four thousand two hundred ninety six और इसके बाद नोट करेंगे four thousand two hundred ninety two. ये हो गया। अब आइए ये देखिए हमारा क्या है ना, यहाँ पे हंड्रेड प्लेस टेंस प्लेस पे क्या है, सिक्स है। ओके, टेन प्लेस पे सिक्स है और यहाँ पे भी टेंस प्लेस पे क्या है ना, सिक्स है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे इस कंडीशन में वंस प्लेस पे देखेंगे। तो वंस प्लेस पे यहाँ नाइन दिख रहा है, यहाँ पे टू दिख रहा है, तो इसका मतलब ये हमारा बड़ा हो गया। तो हम क्या नोट करेंगे अभी, four thousand two hundred and sixty nine और सबसे छोटा नंबर जो हो गया ये हो गया four thousand two hundred and sixty two. अब ये जो नंबर्स है इसके बीच में हम क्या करेंगे, ग्रेटर देन का सिंबल यूज कर लेते हैं। ओके, ग्रेटर देन का सिंबल यूज कर लेते हैं। तो इस तरह से ये हमारा क्या हो गया ना, ये हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर में आ जाता है। ओके, तो अभी हम बात करेंगे सी नंबर। ओके, तो सी नंबर पे आप देखिए ये सेवन, अभी सभी में फोर डिजिट्स है, क्लियर। अब फोर डिजिट्स है तो हम लोग क्या करेंगे ना, थाउजेंड प्लेस पे जो डिजिट है उसको कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे सेवन है, यहाँ भी सेवन, यहाँ भी सेवन, यहाँ भी सेवन, यहाँ पे क्या हमारा टू है, तो ये सबसे छोटा नंबर हो जाएगा। तो सेवन वाले में हम क्या करते हैं, हम हंड्रेड प्लेस को चेक करते हैं। तो हंड्रेड प्लेस पे यहाँ पे थ्री दिख रहा है, यहाँ पे जीरो दिख रहा है। ओके, तो जीरो वाला सबसे छोटा हो जाएगा। ठीक है, तो आइए पहले हम नोट करते हैं seven thousand seven thousand and forty three, ये सबसे आ, सबसे बड़ा नंबर हमको चाहिए ना। तो अभी हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सी पे। तो देखिए यहाँ पे हर जगह फोर डिजिट्स हैं। ओके, फोर डिजिट्स हैं तो थाउजेंड प्लेस पे डिजिट्स किसमें क्या है, यहाँ देखिए ये तीनों में हमारा सेवन दिख रहा है। तो इसमें से हम चेक करेंगे कौन सा बड़ा है। तो थाउजेंड प्लेस इक्वल हो गया तो हम हंड्रेड प्लेस पे चेक करते हैं। तो हंड्रेड प्लेस पे यहाँ पे थ्री दिख रहा है और यहाँ पर फोर दिख रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो अपना नंबर है ये सबसे बड़ा है। तो सबसे पहले हम नोट करेंगे क्या यहाँ seven thousand seven thousand four hundred and three, ये हम लोग नोट कर लिए। ठीक है, चलिए अब इससे छोटा हमारा क्या होगा, इससे छोटा हमारा हो जाएगा ये नंबर, देखिए है ना, seven thousand seven thousand three hundred and forty. तो आप इसको नोट कीजिए seven thousand three hundred and forty. अब इससे छोटा क्या आएगा, तो इससे छोटा हमारा आ जाता है seven thousand three hundred and four, ये हमारा हो जाएगा। तो आइए हम नोट कर लेते हैं seven thousand three hundred and four. ठीक है, और इससे भी छोटा हमारा क्या आएगा, ये आएगा सेवन थाउजेंड फोर्टी थ्री। तो यहाँ पे नोट कीजिए seven thousand forty three. Okay, ये नोट कर लिए।
और सबसे लास्ट में हमारा ये आएगा, okay, two thousand four hundred and thirty seven, ये सबसे छोटा है two thousand four hundred and thirty seven, okay. अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रेटर देन का सिंबल पुट कर लेते हैं, ओके। इस तरह से ये हमारा हो जाता है डिसेंडिंग ऑर्डर में। चलिए लास्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, डी नंबर। तो यहाँ पे देखिए सभी में हमारा क्या है, फोर डिजिट्स है, ठीक है। तो यहाँ पे थाउजेंड प्लेस पे डिजिट को चेक कीजिए, तो थाउजेंड प्लेस पे सबसे बड़ा ये हमारा सेवन है, तो ये सबसे बड़ा नंबर हो गया। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या नोट कर लेते हैं, हम नोट करते हैं सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड, ओके, ये सबसे बड़ा है। इसके बाद दूसरा देखिए थाउजेंड प्लेस पे यहाँ पे सिक्स दिख रहा है आपको, यहाँ भी सिक्स दिख रहा है, तो ये दोनों इक्वल हो रहे हैं। इस कंडीशन में हम क्या करते हैं ना, हंड्रेड प्लेस पे देखते हैं, नाइन दिख रहा है, यहाँ भी नाइन दिख रहा है, फिर से इक्वल हो गया। तो हम लोग वंस प्लेस पे आ जाएंगे, वंस प्लेस पे टू, यहाँ पर भी टू, फिर से इक्वल हो गया। टेंस प्लेस पे, अब वंस प्लेस पे देखिए, वंस प्लेस पे सेवन और वंस प्लेस पे एट, तो ये नंबर हमारा बड़ा हो जाता है, ओके। तो इस कंडीशन में हम क्या लिखेंगे, पहले यहाँ पर हम ये लिख लेते हैं six thousand, six thousand nine hundred and twenty eight हमारा बड़ा हो गया, ठीक है। अब आइए इससे छोटा क्या होगा, इससे छोटा हमारा ये होगा six thousand nine hundred and twenty seven, just एक छोटा है six thousand nine hundred and twenty seven, एक रुपये से छोटा है, ओके। और इसके बाद अब देखिए ये आपका आएगा, है ना, five thousand, five thousand nine hundred and twenty seven, और सबसे छोटा क्या आ गया आपका one thousand nine hundred and twenty nine, one thousand nine hundred and twenty nine, okay. अब सभी नंबर के बीच में हम क्या करेंगे, ग्रेटर देन का सिंबल यूज कर लेते हैं, तो ये हमारा क्या होता है ना, डिसेंडिंग ऑर्डर में आ जाता है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया worksheet सेवन के सारे questions को। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.